गुड मॉर्निंग बच्चों, आज का टॉपिक है ठोसों में अपूर्णता या दोष। तो इससे पहले वाले हमने लेक्चर में पढ़ा था कि जैसे कोई भी ठोस होता है, जैसे क्रिस्टलीय ठोस, तो क्रिस्टलीय ठोसों में जो अवयवी कण होते हैं उनकी एक निश्चित व्यवस्था पाई जाती है और निश्चित व्यवस्था के कारण ही जो क्रिस्टलीय ठोस होते हैं उनका आकार कैसा होता है, निश्चित पाया जाता है। लेकिन इन कणों की स्थिति फिक्स कब होती है, जब टेम्परेचर कैसा होता है, लो टेम्परेचर होता है, यानी कि परम शून्य ताप होता है उस कंडीशन में। लेकिन जब हम क्या करते हैं, इनका टेम्परेचर बढ़ाते हैं, जब इनका टेम्परेचर को बढ़ाते हैं तो जो हमने इनको उष्मा दी है उस उष्मा से ये कण ऊर्जा को प्राप्त कर लेते हैं और ये गति करना स्टार्ट कर देते हैं, जिसकी वजह से कोई भी हमारे पास जो क्रिस्टल जालक है वो अपनी निश्चित स्थिति को छोड़कर या तो क्रिस्टल जालक में अन्य स्थान में, तो उस उष्मा का उपयोग करके जो अवयवी कण होते हैं या तो क्रिस्टल जालक में अन्य स्थान पर चले जाते हैं या क्रिस्टल जालक को छोड़कर बाहर चले जाते हैं, जिसकी वजह से इन कणों की स्थिति में परिवर्तन या अनियमितता आ जाती है और इसे ही क्या कहते हैं, क्रिस्टलीय ठोसों में दोष या क्रिस्टलीय ठोसों में अपूर्णता कहते हैं। नेक्स्ट टॉपिक हमारे पास में कि क्रिस्टलीय ठोसों के प्रकार या ठोसों में अपूर्णता कितने प्रकार की होती है। तो ठोसों में अपूर्णता दो प्रकार की होती है। फर्स्ट हमारे पास होता है इसमें बिंदु दोष, बिंदु दोष होता है और एक होता है रेखीय दोष, रेखीय दोष। तो ठो जो क्रिस्टलीय ठोस होते हैं उनमें अपूर्णता दो प्रकार की होती है। एक फर्स्ट हमारे पास है रेखीय दोष और दूसरा कौन सा इसमें बिंदु दोष। देखो जैसे अगर हमारे पास एक क्रिस्टल जालक है, इसमें जो अवयवी कण है, अगर जैसे ये एक पूरी पंक्ति है, अगर इस पूरी पंक्ति में दोष हो जाए, यानी कि अगर जो अवयवी कण है इसकी पूरी पंक्ति में अगर किसी भी प्रकार का दोष उत्पन्न हो जाता है तो उसको क्या कहते हैं, रेखीय दोष कहते हैं, यानी कि पूरी रेखा में दोष है। अगर हम बात करें बिंदु की, तो जैसे ये हमारे पास कोई भी क्या है, पंक्ति है यानी कि रेखा है, और इसमें किसी एक कण की वजह से अगर क्रिस्टल जालक में दोष उत्पन्न हो जाता है तो उसको क्या कहते हैं, बिंदु दोष कहते हैं। तो यहाँ पे हमारे सिलेबस में रेखीय दोष नहीं है, सिर्फ कौन सा है, बिंदु दोष है। ठीक है, तो यानी कि बिंदु दोष का मतलब क्या होगा कि ऐसा दोष जिसमें किसी बिंदु, यानी कि, कि बिंदु का मतलब क्या, हमारे पास कण, यानी कि कोई भी आयन हो सकता है, कोई भी परमाणु हो सकता है या कोई भी अणु हो सकता है। तो किसी क्रिस्टल में किसी अणु या किसी परमाणु या किसी आयन के अपने निश्चित स्थान को छोड़कर या तो जालक से बाहर चले जाना या जालक में अन्य स्थान पर चले जाना ही क्या कहलाता है, बिंदु दोष कहलाता है। तो यहाँ पे हमारे पास या तो आयन के द्वारा शो होगा या किसी परमाणु के द्वारा या किसी अणु के द्वारा प्रदर्शित होता है इसमें, ठीक है। यानी कि एक ही बिंदु में, यानी कि एक ही कण के द्वारा यहाँ पे क्या होगा, दोष उत्पन्न होता है। अब हम बात करते हैं बिंदु दोष। तो बिंदु दोष के जो प्रकार हैं, बिंदु दोष भी हमारे पास तीन प्रकार का होता है। फर्स्ट हमारे पास इसमें स्टाइकियोमेट्री, स्टाइकियोमेट्री या स्टाइकियोमेट्रिक दोष दोष। सेकंड जो होता है हमारे पास में नॉन स्टाइकियोमेट्री, नॉन स्टाइकियोमेट्री दोष, नॉन स्टाइकियोमेट्री दोष। और जो थर्ड है वो है अशुद्धता दोष। तो बिंदु दोष भी तीन प्रकार के होते हैं। फर्स्ट हमारे पास स्टाइकियोमेट्रिक दोष, नॉन स्टाइकियोमेट्रिक दोष और अशुद्धता दोष। स्टाइकियोमेट्री दोष क्या होता है? जैसे एग्जाम्पल हमारे पास कोई भी क्रिस्टल जालक है, उसमें दो प्रकार के आयन्स हमारे पास, एक पॉजिटिव आयन है और दूसरा कैसा है, नेगेटिव आयन है। तो जब इसमें कोई त्रुटि नहीं हुई है या कोई भी दोष नहीं हुआ है तो एग्जाम्पल के लिए इसमें दस धनायन है और दस ही क्या है, ऋणायन है। अगर इनके रेशो की बात करते हैं तो इनका रेशो क्या होगा, वन रेशो वन है। अब इसमें क्या होता है कि कोई भी आयन अगर क्रिस्टल जालक से बाहर चला गया, जैसे एग्जाम्पल हमारे पास यहाँ पे धनायन बाहर चला गया, ठीक है, और एक ऋणायन बाहर चला गया इसमें, तो अब पहले यहाँ पे कितने धनायन थे, नौ थे, कितने ऋणायन थे, नौ। अब यहाँ पे जब एक धनायन एक ऋणायन बाहर चला जाता है तो ऋणायन की संख्या कितनी हो गई हमारे पास, नौ है, और सॉरी और ऋणायन की कितनी हमारे पास, नौ। तो धनायन की और ऋणायन की अब संख्या कितनी है, नौ नौ है। अगर इनका अनुपात देखेंगे तो अनुपात भी कितना आएगा, वन रेशो वन आएगा इसमें। यानी कि इसमें क्या होता है कि त्रुटिपूर्ण यानी कि दोष हो, उत्पन्न होने के बाद भी जो धनायन है और ऋणायन है उनकी संख्या या उनका अनुपात कैसा होता है, बराबर होता है पहले के बराबर से। यानी कि अगर आप अनुपात की बात करते हो तो पहले रेशियो कितना था, वन रेशियो वन था। अब रेशियो कितना है, वन रेशियो वन है। अब यहाँ पे जितने धनायन है उतने ऋणायन है, यहाँ पे जितने धनायन है उतने क्या हैं, ऋणायन है। तो स्टाइकियोमेट्री दोष में अगर हम बात करें तो यहाँ पे हमारे पास कोई भी आयंस यानी कि चाहे वो पॉजिटिव आयन हो सकता है या हमारे पास नेगेटिव आयन हो सकता है, इन दोनों की अगर हम बात करें या संख्या की बात करें या रेशियो की बात करें तो वो कैसा पाया जाएगा, इक्वल पाया जाता है। इसीलिए इसको क्या कहते हैं, इसमें स्टाइकियोमेट्री दोष कहते हैं। ठीक है, अब स्टाइकियोमेट्री दोष की बात करें तो स्टाइकियोमेट्री भी दोष दो प्रकार का होता है। फर्स्ट हमारे पास है इसमें रिक्तिका दोष, रिक्तिका दोष, रिक्तिका दोष और सेकंड हमारे पास है अंतराकाशी दोष। ठीक है, तो स्टाइकियोमेट्री दोष भी दो प्रकार का है, फर्स्ट है रिक्तिका दोष और नेक्स्ट हमारे पास इसमें अंतराकाशी दोष। तो इस प्रकार के दोष में क्या होगा हमारे पास, जैसे यहाँ पे हमारे पास कोई भी क्रिस्टल है, इसमें दो प्रकार के कण हैं, इसमें एक हमारे पास ये एक इसमें एग्जाम्पल के लिए हमारे पास कोई भी फर्स्ट इसमें कण है, ये दूसरा कण है इसमें। इसी तरह ये जो दोनों कण हैं ये इस तरह एकांतर क्रम में या एक व्यवस्थित रूप से क्या है इसमें उपस्थित है। ठीक है, तो इसमें अगर हम बात करें इस समय ये है कणों की व्यवस्था कैसी है, निश्चित है, तो इस स्ट्रक्चर को क्या कहेंगे, त्रुटिपूर्ण स्ट्रक्चर या त्रुटिपूर्ण क्रिस्टल कहेंगे इसमें। अब क्या होता है कि जब इसके टेम्परेचर में अगर वृद्धि करते हैं तो कोई भी आयन इसमें से या कोई भी जो कण है वो इस क्रिस्टल जालक से बाहर चला जाता है। तो जैसे एग्जाम्पल के लिए जो हमारे पास ये जो वाला कण है, ये कण ये क्या करेगा, इस क्रिस्टल जालक से बाहर चला गया। तो जब बाहर चला जाता है तो यहाँ पे क्या बन जाएगी, एक रिक्तिका, यानी कि इसकी जगह क्या बनेगी, इसमें एक खाली जगह बच जाती है। इसी तरह अब यहाँ पे कणों की यानी कि इसमें इन दोनों की कणों की अगर हम संख्या बराबर करने के लिए तो इसके कण को भी क्या करते हैं, इसके अपोजिट वाले कण को यहाँ से बाहर निकाल देते हैं। तो यहाँ से इन दोनों की संख्या बराबर करने के लिए इस कण का जो दूसरा अपोजिट कण है उसको बाहर निकाल दिया हमने। तो जितने अब हमारे पास जितने ऐसे वाले कण हैं इतने क्या हमारे पास ये वाले कण हैं, लेकिन इस क्रिस्टल में से क्या हो गया, दो कण बाहर जा चुके हैं और वहाँ जहाँ से वो गए हैं वहाँ पे क्या प्रेजेंट है, एक रिक्तिका प्रेजेंट है, इसीलिए इसको क्या कहते हैं, रिक्तिका दोष कहते हैं। तो इसकी डेफिनेशन क्या होगी कि इस प्रकार के दोष में कि कोई भी हमारे पास जो अवयवी कण होता है वो क्रिस्टल जालक से बाहर चला जाता है और उदासीनता बनाए रखने के लिए या इसकी स्टाइकियोमेट्री बनाए रखने के लिए उसके अपोजिट वाले किसी कण को क्या करते हैं, वहाँ से बाहर निकाल देते हैं, जिसकी वजह से अब इसकी स्टाइकियोमेट्री संतुलित होती है, यानी कि हमारे पास दोनों प्रकार के कणों की संख्या कैसी होती है, बराबर होती है। लेकिन जहाँ से कण बाहर गए हैं वहाँ पे रिक्तिका बन जाती है और ऐसे दोष को क्या कहते हैं, रिक्तिका दोष के नाम से जाना जाता है। तो ये हमारे पास था इसमें रिक्तिका दोष। अब इसी का जो एग्जाम्पल कहते हैं या कई जो बुक होते हैं वो ये कहते हैं कि इस, इसका एक फोर टाइप इसमें, ठीक है, कई बुक क्या मानती है फोर टाइप होते हैं इसमें। अब हम बात करते हैं इसके एग्जाम्पल की। तो इसका जो एग्जाम्पल है वो हमारे पास है शोटकी दोष, शोटकी दोष, ठीक है। तो रिक्तिका दोष का एग्जाम्पल क्या हमारे पास है, शोटकी दोष। तो यहाँ पे हम एक क्रिस्टल की बात करते हैं, जैसे हमारे पास एक क्रिस्टल है NaCl का। तो NaCl हमारे पास क्रिस्टल जो है दो प्रकार के आयनों से मिलकर बना है। एक हमारे पास है Na यानी कि सोडियम आयन, दूसरा है क्लोराइड आयन, सोडियम आयन और क्लोराइड आयन। तो इसी तरह हमारे पास जो NaCl का क्रिस्टल है वो बना हुआ इस प्रकार से। तो यहाँ पे जो हमारे पास धनायन है और ऋणायन है, इस समय इन दोनों की संख्या या हम मान के चलन की स्थिति कैसे निश्चित है इसमें सी एल माइनस, ठीक है। तो यहाँ पे हमारे पास क्या है, NaCl का क्रिस्टल है। यहाँ पे जितने हमारे पास धनायन है उतने ही क्या प्रेजेंट है, ऋणायन प्रेजेंट है। तो हम यहाँ पे कहेंगे ये जो हमारे पास क्रिस्टल जालक है ये कैसे त्रुटि रहित है। अब एग्जाम्पल के लिए हमारे पास इस क्रिस्टल से जो सोडियम आयन था वो अपना स्थान छोड़ के जालक से बाहर चला जाता है। अब जालक से बाहर चला गया तो इसमें क्या आ गई, त्रुटि आ गई इसमें। अब इसमें धनायन और ऋणायन की संख्या के अनुपात में भी क्या आ गया, परिवर्तन आ गया। तो अब क्या करते हैं कि जो हमारे पास आयन गया है, कौन सा गया है, धनायन गया है, तो उसके अपोजिट वाले किसी एक आयन को जालक से बाहर निकाल देते हैं। तो यहाँ पे विद्युत उदासीनता बनाए रखने के लिए हम दूसरे किसी आयन को या कर, क्या करते हैं, जालक से बाहर निकाल देते हैं। अब यहाँ से हमने दूसरे आयन को जालक से बाहर निकाल दिया, तो यहाँ पे अब जितने हमारे पास धनायन है उतने ही क्या हमारे पास ऋणायन है, यानी कि इसकी स्टोइकियोमेट्री परिवर्तन नहीं हुई इसमें, ठीक है। लेकिन त्रुटि तो है, क्योंकि इसमें पहले हमारे पास ज़्यादा धनायन थे और या ज़्यादा क्या थे ऋणायन इसमें, अब एक एक क्या हो गया हमारे पास कम हो गया। तो ये इस प्रकार का दोष क्या कहलाता है हमारे पास, शोटकी दोष कहलाता है। अब शोटकी दोष को जो हमारे पास ऐसे यौगिक जो शोटकी दोष को दर्शाते हैं उसमें से फर्स्ट एग्जाम्पल हमारे पास NaCl है, नेक्स्ट है KCl है, नेक्स्ट है CeCl2 caesium chloride इसमें, और नेक्स्ट है AgBr, ठीक है। तो यहाँ पे हमारे पास क्या है, ये सारे शोटकी दोष दर्शाते हैं। नेक्स्ट क्या है हमारे पास, अंतराकाशी दोष। तो अंतराकाशी दोष की अगर हम बात करें तो यहाँ पे जैसे हमारे पास ये क्रिस्टल जालक है, यहाँ पे हमारे पास क्रिस्टल जालक है और इसमें फिर से दो प्रकार के जो कण हैं वो इस प्रकार व्यवस्थित है। इसमें ये दोनों प्रकार के जो कण हैं वो इस प्रकार व्यवस्थित है, ठीक है। इनकी व्यवस्था कैसी है, निश्चित है। अब यहाँ पे अगर हम बात करें इन अवयवी कणों के बीच में आपको एक रिक्त स्थान दिखाई दे रहा होगा इसमें सभी में ऐसे, ठीक है। तो रिक्त स्थान पाए जाते हैं। तो यहाँ पे क्या करता है इसमें कि इन अवयवी कणों में से कोई भी जो एक कण होता है वो क्रिस्टल जालक में अपना निश्चित स्थान छोड़कर उस अंतराकाशीय स्थान में क्या करता है, आ जाता है। तो जैसे हमारे पास ये जो अवयवी कण है ये क्रिस्टल जालक में से अपना निश्चित स्थान छोड़कर इस अंतराकाशीय स्थान पे आ गया। अब इस प्रकार के दोष में क्या हो गया यहाँ पे कि फिर से हमारे पास क्या इस प्रकार के दोष को क्या कहते हैं, अंतराकाशी दोष कहते हैं। तो अंतराकाशी दोष वह दोष होता है जिसमें क्रिस्टल जालक में से कोई अवयवी कण अपना निश्चित स्थान छोड़कर उसी क्रिस्टल जालक में किसी अंतराकाशीय स्थान पर चले जाते हैं, तो इस प्रकार के दोष को क्या कहते हैं, अंतराकाशी दोष के नाम से जाना जाता है, ठीक है। यहाँ पे अगर हम बात करें कि <clears throat> जितने हमारे पास एक कण है उतने क्या है, बी कण, क्योंकि यहाँ पे जो अवयवी कण है वो जालक से बाहर नहीं गया है, इसीलिए इसकी स्टोइकियोमेट्री में कोई परिवर्तन नहीं होता है इसमें, ठीक है। अब नेक्स्ट इसी तरह अगर हम इसके एग्जाम्पल की बात करते हैं तो इसका एग्जाम्पल होता है फ्रेंकल दोष।
फ्रेंकल दोष। फ्रेंकल दोष में क्या हमारे पास में, जैसे एक हमारे पास एक क्रिस्टल जालक है और वो हमारे पास है सिल्वर ब्रोमाइड एजी इसमें बी आर, ठीक है। यहाँ पे जो सिल्वर है वो धनायन है इसमें, और जो ब्रोमीन है वो क्या होता है, ऋणायन होता है। तो अगर इनकी स्ट्रक्चर की बात करते हैं तो इनकी स्ट्रक्चर भी कुछ इस प्रकार होती है कि एक सिल्वर के बाद आता है इसमें ब्रोमाइन, ब्रोमीन, ठीक है, सॉरी ब्रोमाइड इसमें, फिर हमारे पास सिल्वर आयन है और ये हमारे पास क्या है, ब्रोमाइड है। तो इसी तरह हमारे पास इस क्रिस्टल जालक की संरचना ऐसे बनी होती है इसमें। तो यहाँ पे मिलेगा हमें क्या, B R minus A G plus B R minus A G plus, ठीक है। और नेक्स्ट इसमें A G plus B R minus A G plus और बी आर माइनस. तो यहाँ पे अगर हम बात करें इसमें तो ये क्रिस्टल जालक है और यहाँ पे जो बीच के दो स्थान है इसको क्या कहते हैं, अंतराकाशी स्थान, दो अंतराकाशी स्थान कहते हैं। अब ए जी बी आर में से जो सिल्वर है ना ये धनायन है और जो, जो बी आर है वो क्या है, ऋणायन है। अब धनायन का आकार कैसा होता है, छोटा होता है, और जो हमारे पास ब्रोमीन है उसका आकार कैसा होता है, बड़ा, यानी कि ऋणायन इसमें। तो यहाँ पे क्या करता है कि सिल्वर जिसका आकार छोटा है ये अपने स्थान को छोड़कर अंतराकाशीय स्थानों पे चला जाता है। तो जैसे यहाँ पे हमारे पास क्या था, सिल्वर था, ये सिल्वर अपना निश्चित स्थान छोड़कर किसी इसमें क्रिस्टल जालक के अंतराकाशीय स्थानों पे चला जाता है, ठीक है। तो इस प्रकार का दोष क्या कहलाएगा इसमें, फ्रेंकल दोष कहलाता है। तो फ्रेंकल दोष में ध्यान रखना, सबसे पहले इन दोनों में अंतर क्या है, अंतराकाशी और फ्रेंकल दोष में। तो अंतराकाशी दोष और जो अंतराकाशी दोष और जो रिक्तिका दोष होता है ये अनआयनिक यौगिक शो करते हैं। अनायनिक यौगिक मतलब जिनके ऊपर आयन नहीं होते इसमें। और जबकि शोटकी दोष और जो हमारे पास फ्रेंकल दोष होता है वो आयनिक यौगिक शो करते हैं। और इसमें से ये भी ध्यान रखना कि एग्ज़ाम में जैसे पूछ, इसमें छोटे क्वेश्चंस कर नहीं आते इसमें सिलेबस में आपके एग्ज़ाम में आपके, तो यहाँ से जैसे ए जी बी आर में से कौन सा आयन फ्रेंकल दोष को शो करता है, तो आंसर क्या होगा इसमें ए जी, क्योंकि इसका आकार कैसा होता है, छोटा आकार होता है। तो ये हमारे पास था इसमें स्टोइकियोमेट्री दोष। इसको अलग तरह से भी पढ़ते हैं या कई बुक इसको ऐसे भी मानते हैं कि जो स्टोइकियोमेट्री दोष है वो चार प्रकार का होता है। इसमें कौन कौन सा, रिक्तिका दोष, शोटकी दोष, अंतराकाशी दोष और फ्रेंकल दोष। और इसको अगर पढ़ाने की बात करें तो इसको एग्जाम्पल के रूप में पढ़ाया इसमें पढ़ाया जाता है। जैसे स्टोइकियोमेट्री दो प्रकार का होता है, रिक्तिका दोष, अंतराकाशी दोष, ठीक है। रिक्तिका दोष का एग्जाम्पल क्या है, शोटकी दोष।
सॉरी, रिक्तिका दोष का एग्जाम्पल क्या है? स्कोटकी दोष। और अंतराकाशी दोष का एग्जाम्पल क्या है इसमें? फ्रेंकल दोष। अब नेक्स्ट हमारे पास इसमें है नॉन स्टोइकियोमेट्री दोष, यानी कि इस प्रकार के दोष में क्या होगा कि जो हमारे पास धनायन है और जो हमारे पास ऋणायन है उनकी उनकी मात्रा बराबर नहीं होती इसमें, ठीक है। तो नॉन स्टोइकियोमेट्री दोष दो प्रकार का होता है। फर्स्ट होता है धातु आधिक्य दोष, धातु आधिक्य दोष, और सेकंड होता है धातु न्यूनता दोष, ठीक है। तो नॉन स्टोइकियोमेट्री दोष, नॉन स्टोइकियोमेट्री जो दोष होता है इस प्रकार के दोष में जिसमें त्रुटिपूर्ण क्रिस्टलों में धनायन और ऋणायनों को जो संख्या का अनुपात है वो बराबर नहीं होता है, ठीक है। इसलिए इसको क्या कहते हैं? नॉन स्टोइकियोमेट्री दोष कहते हैं। नॉन स्टोइकियोमेट्री जो दोष होता है वो डी ब्लॉक के डी ब्लॉक के तत्व क्या करते हैं? प्रदर्शित करते हैं। क्यों? क्योंकि इनमें इनमें परिवर्तनशील ऑक्सीकरण अवस्था पाई जाती है, यानी कि ये अपनी ऑक्सीकरण अवस्था में चेंज कर सकते हैं, ठीक है। तो जो नॉन स्टोइकियोमेट्री दोष है वो भी दो प्रकार का है, कौन कौन सा? धातु आधिक्य दोष और धातु न्यूनता दोष। तो धातु का मतलब जैसे धनायन से लिया गया इसमें, अब धनायन आधिक्य, भाई धनायन अगर आधिक्य है तो उसमें दो कंडीशंस होती है, यानी कि जैसे हमारे पास कोई भी जालक है उसमें धनायन अधिक मात्रा में है तो उसकी दो कंडीशन होती है भाई, या तो जितने धनायन है या ऋणायन है उन दोनों में से धनायन की मात्रा क्या हो, अधिक हो। जैसे एग्जाम्पल अगर आपने धनायन ज़्यादा ले लिए तो यहाँ पे ये क्या कहलाएगा, धातु आधिक्य धनायन आधिक्य कहलाएगा। या दूसरी कंडीशन हो सकता है इसमें कि जो हमारे पास ऋणायन है उनकी मात्रा में क्या कर दें, कमी कर दें, यानी कि उनकी मात्रा में क्या हो तो इसमें कमी पाई जाती है। तो किसी भी क्रिस्टल में धनायन अधिक दो प्रकार से हो सकता है, या तो धनायन की मात्रा अधिक हो या जो हमारे पास ऋणायन है उसकी मात्रा क्या हो उसमें कम हो। तो जो हमारे पास धातु आधिक्य दोष है ये भी कितने प्रकार का होता है, दो प्रकार का होता है। फर्स्ट क्या है, ऋणायन का अभाव, ऋणायन का अभाव, ठीक है। और जो हमारे पास दूसरा है वो है धनायन का आधिक्य।
तो धातु आधिक्य मतलब जो धनायन है ना, धनायन उसका अधिक मात्रा में तो भाई दो ही कंडीशन हो सकती है, या तो धनायन की मात्रा को बढ़ा दो तो हम कहेंगे भाई धनायन आधिक्य में है, अगर जो ऋणायन है उसकी मात्रा को घटा दो तो भी धातु में क्या आएगा, आधिक्य में आएगा। तो यहाँ पे ये जो है इम्पोर्टेंट है इसमें, जैसे एग्जाम्पल के लिए हमारे पास इसमें क्रिस्टल है, एग्जाम्पल के लिए हमारे पास क्रिस्टल इसमें NaCl का क्रिस्टल है, NaCl का, ठीक है। तो NaCl का जो क्रिस्टल है ना, ये किस किस से मिलकर बना है भाई, सोडियम धनायन से मिलकर बना है और क्लोराइड ऋणायन से। तो यहाँ पे हमारे पास है क्लोराइड ऋणायन, नेक्स्ट हमारे पास इसमें sodium Na plus, sodium plus, sodium plus, ठीक है। तो यहाँ पे क्या प्रेजेंट है, C L minus, C L minus, C L minus, C L minus, ठीक है। अब अगर हम बात करते हैं इसमें, अगर हम बात करते हैं इसमें तो यहाँ पे हमारे पास क्या होता है, इस क्रिस्टल में जब यहाँ पे एक सोडियम धनायन है और क्या है इसमें क्लोराइड आयन, जब इस क्रिस्टल का निर्माण हो रहा होता है ना, तो जब ये यहाँ से जो हमारे पास ऋणायन है ये क्या करता है, गैसीय अवस्था में इस क्रिस्टल जालक को छोड़कर बाहर चला जाता है और इस क्रिस्टल की विद्युत उदासीनता बनाए रखने के लिए ये जो हमारे पास ऋणायन होता है ये अपना इलेक्ट्रॉन उसी स्थान पे छोड़ जाता है। अब अगर हम बात करें इस क्रिस्टल में धनायन और ऋणायन का संख्या की बात करें तो हमारे पास जैसे एग्जाम्पल पहले यहाँ पे थे 10 सोडियम आयन थे और 10 ही हमारे पास क्या थे इसमें क्लोराइड आयन, क्लोराइड ऋणायन थे इसमें। अब अगर इसमें से क्या चला गया, इसमें एक क्रिस्टल जालक में से एक ऋणायन चला गया इसमें, तो एग्जाम्पल के लिए हमारे पास अभी भी धनायन कितने हैं, 10 ही हैं, और जो हमारे पास ऋणायन है वो कितने हैं, 9। अगर हम बात करें धनायन और ऋणायन की, इनकी संख्या की बात करें तो संख्या बराबर नहीं है भाई, क्योंकि एक जो क्लोराइड आयन था वो क्रिस्टल जालक को छोड़कर बाहर जा चुका है। तो इस प्रकार के दोष में या इस क्रिस्टल में धनायन की संख्या बराबर नहीं है किसके, ऋणायन के बराबर नहीं है यहाँ पे। लेकिन अगर हम बात करें चार्ज की तो टोटल भाई एक सोडियम पे कितना चार्ज होता है, प्लस का 1 होता है, तो 10 सोडियम पे चार्ज कितना होगा, प्लस का 10 चार्ज होगा। क्लोराइड पे चार्ज कितना होता है, माइनस का 1, तो यहाँ पे हमारे पास कितने, 9 क्लोराइड पे 9 माइनस का 1 होगा और एक चार्ज किसकी वजह से इसमें, माइनस की वजह से। तो अगर हम बात करें इनके धना, धनावेश की और ऋण आवेश की बात करें तो वो दोनों कैसे इक्वल है, यानी कि जो क्रिस्टल है ना, क्रिस्टल ये क्या होता है, उदासीन होता है, ठीक है। क्रिस्टल उदासीन है यहाँ पे, क्योंकि टोटल जो धनायन है यानी कि जो धनावेश है और ऋण आवेश है वो बराबर है। लेकिन अगर हम बात करें धनायन की संख्या और ऋणायन की संख्या वो बराबर नहीं है। यहाँ पे एक जो ऋण आयन है उसकी संख्या में क्या है, कमी है। अब किसी क्रिस्टल जालक में वो स्थान जहाँ पे कोई भी जो हमारे पास ये आयन्स होता है ये अपना इलेक्ट्रॉन छोड़कर क्रिस्टल जालक से बाहर चला जाता है, उस स्थान को कहते हैं एफ केंद्र। क्या कहते हैं, एफ केंद्र कहते हैं। और एफ, एफ का मतलब होता है फेरबे, फेरबे होता है, और जिसका मतलब क्या होता है, रंग। यानी कि ये जो हमारे पास केंद्र होता है ये रंग के लिए क्या होता है, उत्तरदायी होता है। तो एग्जाम में जैसे क्वेश्चन बनते हैं, जैसे भाई निम्न क्रिस्टल का रंग क्यों ऐसा क्यों होता है, तो वो रीजन क्या हमारे पास फेरबे यानी कि एफ केंद्र के कारण होता है इसमें। अब जैसे अगर क्रिस्टल हमारे पास किसका है भाई, एन ए सी एल का क्रिस्टल है, तो इस क्रिस्टल का रंग जो होता है वो कैसा होता है, पीला रंग होता है, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास के सी एल पोटेशियम क्लोराइड है, इसका जो रंग होता है वो होता है बैंगनी रंग का इसमें क्रिस्टल का। और इसी तरह हमारे पास लिथियम क्लोराइड है और इसका रंग कैसा होता है, गुलाबी होता है। कैसा होता है, गुलाबी होता है। तो यहाँ पे अगर क्वेश्चन बने किसमें कि भाई एन ए सी एल का के क्रिस्टल का रंग पीला क्यों होता है, या के सी एल के क्रिस्टल का रंग बैंगनी क्यों होता है, या एल आई सी एल का क्रिस्टल का रंग इसमें गुलाबी क्यों होता है, तो रीजन क्या है इसमें, वही एफ के अंदर है, ठीक है। तो एफ के अंदर क्या है, किसी क्रिस्टल में वो स्थान जहाँ पे कोई भी जो आयंस होता है वो अपने इलेक्ट्रॉन छोड़कर, अपने इलेक्ट्रॉन छोड़कर क्रिस्टल जालक से बाहर चला जाता है, तो उस स्थान को क्या कहते हैं, एफ केंद्र। और एफ केंद्र का मतलब क्या होता है, फेरवे होता है, और जो कि किसके लिए उत्तरदायी होता है, रंग के लिए उत्तरदायी होता है। नेक्स्ट हमारे पास इसमें है, ठीक है, तो इसका फर्स्ट टाइप हो चुका हमारे पास में ऋण आयन का अभाव, तो यहाँ पर ऋण आयन की क्या है, कमी है। नेक्स्ट हमारे पास इसमें है धन आयन का आधिक्य, ठीक है, धन आयन का आधिक्य इसमें। तो धनायन का आधिक्य की बात करें तो यहाँ पे जैसे एग्जाम्पल हमारे पास एक क्रिस्टल है एफ ई ओ का इसमें, ठीक है।
एफ ई ओ का है, आयरन ऑक्साइड का बोल इसमें। अब जो आयरन ऑक्साइड है इसमें यहाँ पे एफ ई पे चार्ज कितना होता है, यहाँ पे प्लस का टू, यानी कि जो आयरन है ना इस पे चार्ज होता है प्लस का टू और ऑक्सीजन पे चार्ज क्या होता है माइनस का टू। तो इसी तरह इस क्रिस्टल पे हमारे पास दो प्रकार के आयन मिलेंगे, एक होता है हमारे पास एफ ई प्लस टू और दूसरा हमारे पास क्या होता है ओ टू माइनस। तो ये इनकी क्या होती है, एक व्यवस्था होती है, O two minus, F E plus two, O two minus और एफ ई प्लस टू, ठीक है। इसी तरह क्या होता है हमारे पास इस क्रिस्टल की स्ट्रक्चर पाई जाती है या इस क्रिस्टल में इस प्रकार के जो अवयवी कण हैं या आयन की अवस्था पाई जाती है। अब यहाँ पे क्या होता है, जैसे कोई भी धनायन है, जैसे एग्जाम्पल ये धनायन है, धनायन इसमें ये क्या करता है, <clears throat> तो इस प्रकार के दोष में क्या होता है, जैसे कोई भी जो धनायन होता है ये किसी बाहर से क्रिस्टल जाल में प्रवेश कर जाता है। तो जैसे एग्जाम्पल हमारे पास यहाँ पे ये जो F E plus two ion है ये क्रिस्टल जालक में बाहर से प्रवेश कर गया, तो अब इसकी विद्युत उदासीनता क्या हो गई, नष्ट हो गई इसमें। तो अब इसकी विद्युत उदासीनता बनाए रखने के लिए क्या करते हैं कि जितनी मात्रा में धनावेश की वृद्धि हुई है उतनी ही संख्या में हम इसमें क्या प्रवेश कराते हैं, इलेक्ट्रॉन प्रवेश करा देते हैं। तो भाई एक एफ ई आया है ना, एक एफ ई पे कितना चार्ज है, प्लस का टू, तो यहाँ पे मतलब कितने धनायन में वृद्धि हुई है, दो धनावेश में वृद्धि इसमें, तो यहाँ पे दो इलेक्ट्रॉन क्या करा दिए हमने, प्रवेश करा दिए। अब टोटल जितना धनावेश है उतना ऋणावेश है, यानी कि क्रिस्टल कैसा है, उदासीन है। क्रिस्टल कैसा है, उदासीन। लेकिन अगर हम बात करें धन आयन की संख्या और ऋणायन की संख्या, तो धनायन की संख्या क्या है, ज़्यादा है। इसीलिए इस प्रकार के दोष को हम क्या कहते हैं, नॉन स्टोइकियोमेट्रिक दोष। तो इसमें जो धनायन है उसका क्या आधिक्य है, ठीक है। तो ये हमारे पास क्या है, धनायन का आधिक्य है। तो नॉन स्टोइकियोमेट्री जो दोष था वो दो प्रकार का था, कौन कौन सा, धातु आधिक्य दोष और धातु न्यूनता दोष। धातु आधिक्य में यानी कि धनायन आधिक्य, ये दो प्रकार से हो सकता है, या तो ऋणायन की कमी हो या धनायन का क्या हो, अधिकता हो या अधिकता मात्रा में प्रेजेंट हो, ठीक है। ये एफ के अंदर इम्पोर्टेंट और टॉपिक इसमें। और यहाँ पे हमारे पास क्या है, धनायन का आधिक्य में कोई भी धनायन प्रवेश कर रहा है क्रिस्टल जालक के अंतर्गत इसमें।